हाय गाइस, काफ़ी सारे व्यूअर्स कीटो फॉलो करते हैं और Keto Roti की रेसिपी जानना चाहते थे, इसलिए आज का वीडियो इसी पे है। कीटो डाइट में ग्लूटेन ना के बराबर लेते हैं और सादे गेहूं की रोटियों में काफ़ी ग्लूटेन होता है। ग्लूटेन फ्री आटे की रोटियां आसानी से बनती नहीं हैं, इसलिए एक नया तरीका भी दिखाऊंगी इन्हें बेलने का। तो चलिए Keto Roti बनाएं। सबसे पहले डो बनाना है। इसके लिए एक बोल में एक कप नारियल का पाउडर लें, यानी कि नारियल का आटा या कोकोनट फ्लावर। मेरे पास ऑर्गेनिक कोकोनट फ्लावर है। कोकोनट फ्लावर कीटो में काफ़ी यूज़ होता है। इसमें कार्ब्स कम है, फाइबर काफ़ी है, ग्लूटेन फ्री है, ग्रेन फ्री है और नट फ्री भी। नेक्स्ट इसमें एक तिहाई कप FSA मिक्स डालें। इस मिक्स को मैंने FSA diet plan में दिखाया है। बेसिकली ये अलसी, सनफ्लावर सीड्स और बादाम का पाउडर है। रेसिपी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अलसी, सनफ्लावर सीड्स और बादाम तीनों ही कीटो फ्रेंडली और काफ़ी न्यूट्रिशियस हैं। इनमें काफ़ी विटामिन्स, मिनरल्स, फाइबर और प्रोटीन है। अगर ये मिक्स ना हो तो सिर्फ अलसी का पाउडर यूज़ कर लें। फिर एक चौथाई कप इसबगोल का डालें। इसमें काफ़ी सोल्यूबल फाइबर है, साथ ही ये डो सॉफ्ट रखेगा और रोटी बेलने में आसानी होगी। अब आधा टीस्पून हिमालयन पिंक सॉल्ट डालें। जब हम लो कार्ब डाइट पे होते हैं तो हमारी बॉडी काफ़ी पानी और सोडियम बाहर निकालती है। हिमालयन पिंक सॉल्ट काफ़ी सारे मिनरल्स जैसे पोटेशियम बॉडी को प्रोवाइड करेगा। अब सबको अच्छे से मिला लें और हमारा कीटो आटा तैयार है। इसे आप एयर टाइट कंटेनर में डालकर फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। अब डो बनाने के लिए एक टेबलस्पून मक्खन लें। बटर कार्ब फ्री होता है और इसमें 80% फैट होता है। फिर एक कप गर्म पानी डालें। ठंडा पानी नहीं लेना है। धीरे-धीरे पानी ऐड करें और स्पैटुला से मिलाते रहें। जब सब मिल जाए तो हाथ से डो बना लें। डो ऐसा दिखेगा, सॉफ्ट और स्पंजी। अब इसे कवर कर 10 से 15 मिनट रख दें। 15 मिनट बाद डो और सॉफ्ट हो जाएगा। फिर इनके मीडियम साइज़ के गोले बना लें। अब रोटियां बेलनी हैं। इसके लिए मैं बटर या बेकिंग पेपर यूज़ कर रही हूँ। आटे के गोले को शीट के बीच में रखें, पेपर आधा फोल्ड करें और बेलन से रोल करें। फिर शीट ऊपर से हटाएं और चाहें तो लिड से राउंड शेप में काट लें। इस पेपर से रोटियां चिपकेंगी नहीं और आप पतली पतली रोटियां भी बेल पाएंगे। है ना ये एक बहुत ही आसान और बढ़िया तरीका। ये ट्रिक आप किसी भी ग्लूटेन फ्री रोटी को बनाने में लगा सकते हैं, जैसे रागी की रोटी जो आसानी से बिलती नहीं है। अब तवा गरम करें और रोटियां सेक लें। गेहूं की रोटियों के जैसे ये फूलेंगी नहीं। जब कलर चेंज होने लगेगा तो इसे पलट लें। थोड़ा सा घी या मक्खन लगाएं और ये तैयार है।
इन कीटो रोटियों को मक्खन के साथ खा सकते हैं अगर आप कीटो फॉलो कर रहे हैं तो। अगर आप कीटो नहीं फॉलो कर रहे हैं तब भी आप इसका आनंद उठा सकते हैं, बस ऊपर से मक्खन ना डालें। ये काफ़ी सॉफ्ट और टेस्टी बनती है, खाते ही मुंह में मेल्ट हो जाएंगी। आशा है ये रेसिपी आपको पसंद आई हो। कीटो फॉलो कर रहे हो या नहीं, इस रोटी को एक बार ट्राई ज़रूर करें। इंस्टाग्राम या एफबी पे मुझे फॉलो और टैग करें और मैं जल्दी मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक ये रोटी खाएं और फैट जलाएं। Bye bye.